राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं अपनी वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ छठ पूजा 2021 में कब है, नहाय खाए, सूर्य पूजन एवं अर्घ का सही समय व शुभ मुहूर्त क्या है। बंधुओं, छठ पूजा कार्तिक मास में शुक्ल पक्ष की छठ तिथि को मनाई जाती है। बंधुओं, इस दिन सुबह और शाम को भगवान सूर्य को अर्घ देने का महत्व है। बंधुओं, छठ पर्व भगवान सूर्य को समर्पित है। इस दिन निर्जल व्रत किया जाता है और यह व्रत 36 घंटे तक का होता है और इस दिन भगवान सूर्य की पूजा की जाती है। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी को मनाए जाने वाला यह महापर्व पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड में धूमधाम से मनाया जाता है। संतान की सुख समृद्धि, दीर्घ आयु की कामना के लिए इस दिन सूर्यदेव और छठी मैया की पूजा की जाती है। इस व्रत में सुबह और शाम के अर्घ देने की परंपरा है। नहाय खाए के साथ शुरू होने वाले इस पर्व में व्रती महिलाएं 36 घंटे तक निर्जला व्रत रखती हैं, फिर सूर्यदेव और छठी मैया की आराधना करती हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार छठी मैया सूर्यदेव की बहन है। नहाय खाए के साथ शुरू होने वाला छठ पूजा का पहला दिन 8 नवंबर 2021 को है। छठ का दूसरा दिन खरना 9 नवंबर को है और छठ पूजन में खरना का विशेष महत्व होता है। इस दिन व्रत रखा जाता है और रात में खीर का प्रसाद ग्रहण किया जाता है। छठ का तीसरा दिन छठ पूजा या संध्या अर्घ 10 नवंबर 2021 दिन बुधवार को है। षष्ठी तिथि 9 नवंबर 2021 को शुरू होकर 10 नवंबर 8:25 पर समाप्त होगी। छठ पूजा पर सूर्योदय और सूर्यास्त का समय अब मैं आपको बताने जा रही हूँ। सूर्योदय का समय सुबह 6:40, सूर्यास्त का समय शाम 5:30 है। छठ पूजा का पहला दिन अर्थात नहाए खाए। 4 दिनों तक चलने वाले इस महापर्व की शुरुआत नहाए खाए से होती है। इस दिन व्रती स्नान कर नए वस्त्र धारण कर पूजा के बाद चना दाल, कद्दू की सब्जी, चावल को प्रसाद के तौर पर ग्रहण करते हैं। व्रती के भोजन करने के बाद परिवार के सभी सदस्य भोजन करते हैं। छठ पूजा का दूसरा दिन खरना छठ पूजा के दूसरे दिन को खरना के नाम से जाना जाता है। इस पूजा में महिलाएं शाम के समय लकड़ी के चूल्हे पर गुड़ का खीर बनाकर उसे प्रसाद के रूप में खाती हैं। महिलाओं का 36 घंटे का निर्जल उपवास शुरू हो जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार कहा जाता है कि खरना पूजा के बाद ही छठी मैया का घर में आगमन होता है। छठ पूजा का तीसरा दिन कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि अर्थात छठ पूजा के तीसरे दिन व्रती महिलाएं निर्जला उपवास रखती हैं। साथ ही छठ पूजा का प्रसाद तैयार करती हैं। शाम के समय नए वस्त्र धारण कर परिवार संग किसी नदी या तालाब पर पानी में खड़े होकर डूबते सूरज को अर्घ देते हैं। तीसरे दिन का निर्जला उपवास रात भर जारी रहता है। छठ पूजा का चौथा दिन। छठ पूजा के चौथे दिन पानी में खड़े होकर उगते सूर्य यानी उदयमान सूर्य को अर्घ दिया जाता है। इसे उषा अर्घ या पारण दिवस भी कहा जाता है। अर्घ देने के बाद व्रती महिलाएं 7 या 11 बार परिक्रमा करती हैं। इसके बाद एक दूसरे को प्रसाद देकर व्रत खोला जाता है। 36 घंटे का व्रत सूर्य को अर्घ देने के बाद तोड़ा जाता है। इस व्रत की समाप्ति सुबह के अर्घ यानी दूसरे और अंतिम अर्घ को देने के बाद संपन्न होती है। जय सूर्य देव की, जय छठी माता की। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।